सा मटर पुलाव। ये देखें गाइस, सारा सामान मैंने निकाल के रखा हुआ है। मैंने मटर लिए हैं आधा किलो, आलू लिए हैं मैंने चार अदद, उनको कट कर लिया है मैंने छोटे पीसेस में। पाँच से छः मैंने टमाटर लिए हैं, छोटे साइज़ के थे, बड़े हों तो आप दो ले लीजिएगा। थोड़ा सा पुदीना लिया है मैंने, बघार के लिए मैंने एक नींबू लिया है, थोड़ी सी मैंने कटारे लिए हैं इमली के। ये मैंने हरी मिर्चें ली हैं थोड़ी सी, और अदरक लहसुन लिया है मैंने, इसका पेस्ट बनाना है। कुछ मसाले लिए हैं मैंने, गरम मसाले, ज़ीरा लिया है इसमें एक चम्मच, एक चम्मच मैंने साबुत धनिया, साफ सौंफ लिए एक चम्मच, थोड़ा सा तेज़पात के पत्ते लिए दो अदद, जायफल जावित्री पिसी हुई थोड़ी सी, थोड़ा सा गरम मसाला, और ये मैंने बादियान के फूल लिया है एक। इसको सबको हमें दरदरा सा पीस लेना है। इसके साथ स्पेशल सी ये चटनी बनेगी, इसमें धनिया पुदीना, टमाटर, थोड़ी सी कुटी हुई मिर्चें, ज़ीरा और नमक, इसके हम चटनी बनाएंगे मज़ेदार सी। बहुत मज़े का गाइस बनेगा, आप ज़रूर ट्राई करिएगा। ये देखें, सबसे पहले मैं अदरक लहसुन और हरी मिर्चों का पेस्ट बना लेती हूँ, फिर हम इसमें इसी इसमें इसको दरदरा सा पीस लेंगे। ये देखें, हरी मिर्चों का पेस्ट बन चुका है। अब मैं इसी में ही डालकर थोड़ा सा पानी डाल के मैं इसको भी पीस लूँगी। ये देखें, अभी मैंने पीस लिया है, मसाला तैयार हो गया है हमारा। अब हम ये देखें, मैंने एक कप तेल लिया है, एक किलो चावल हैं तो मैंने एक कप भर के तेल लिया है। अब मैं इसमें नींबू डाल दूंगी। सबसे पहले इसमें प्याज नहीं डलती है, ये देखें मैंने नींबू डाल दिए है, इनका थोड़ा सा कलर चेंज करूंगी नींबू का मैं। फिर मैं इसमें इमली के कटारे भी ऐड कर दूंगी। इसकी हम चटनी भी बना लेते हैं मज़ेदार सी। ये देखें, ज़ीरा और मैंने कुटी मिर्चें, नमक इसमें डाल दिया है। ये टमाटर भी मैं काट के डाल दूंगी और ये धनिया पुदीना। ये देखें, मज़ेदार सी चटनी तैयार है हमारी। कलर चेंज हो गया है नींबू का भी। अब मैं इसमें इमली ऐड कर दूंगी। ये देखें, तीन से चार कटारे मैंने इमली ऐड कर दी है। थोड़ा सा इसका और कलर चेंज हो जाए तो मैं इसमें अदरक लहसुन और जो हमने हरी मिर्चें पीस के रखी हैं वो भी मैं इसमें डालकर उसको भूनूंगी अच्छे से। देखें, कलर इसका तकरीबन चेंज हो चुका है। नींबू को हमें जलाना नहीं है, बहुत हल्की आंच पे आपको इसको सिर्फ कलर चेंज करना है। ये बहुत मज़े के लगते हैं गाइस इसमें चावलों में। अब मैं इसमें पेस्ट ऐड कर दूंगी अदरक लहसुन और हरी मिर्चों का। ये देखें, इसको हम अच्छे से भून लेंगे, प्यारी सी अच्छी से खुशबू आने लगे इसमें से। ये देखें, तो मैं भून रही हूँ दो से तीन मिनट, बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है। मैं इसमें आलू ऐड कर दूँगी, आलू के साथ हम भूनेंगे इसको। अभी हम मसाले ऐड नहीं करेंगे इसमें। ये देखें, चार से पाँच मिनट हम इसमें आलू को भून लेंगे अच्छे से। गाइस ये बहुत मज़े के बनते हैं, आप ज़रूर ट्राई करिएगा। और मेरी रेसिपी अगर पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो पसंद आती तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि मेरी रेसिपी आपको कैसी लगी। अब मैं इसमें मटर जो हमने छील के रखे हैं वो भी ऐड कर दिए हैं मैंने इसमें, टमाटर भी ऐड कर दूंगी मैं साथ में ही। दो से तीन मिनट में इसको और भूनूंगी, अच्छी तरीके से मिक्स कर दें आप इसको।
बहुत ज़बरदस्त बनती है गाइस, इस तरह से आप ट्राई ज़रूर करिएगा। ये बहुत यूनिक रेसिपी है, बहुत मज़े की लगती है। ये देखें, मैंने अच्छे से इसको मिला दिया है। मैं इसमें नमक ऐड कर रही हूँ, तकरीबन मैंने एक चम्मच अभी नमक ऐड किया है। जब हम चावल डालेंगे तो फिर इसमें एक चम्मच मैं और डालूँगी। अच्छे से मिक्स कर दिया है मैंने इसको। ये देखें गाइस, टमाटर हमारे गल चुके हैं तकरीबन और आलू भी हमारे अधगले हो गए हैं। अब मैं इसमें मसाला जो हमने पीस के रखा है वो मैं इसमें ऐड कर दूँगी। ये देखें, सारा मसाला मैं इसमें ऐड कर दूँगी। आप चाहें तो इसमें कुटी हुई मिर्चें भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन ज़रूरत अगर ज़्यादा आप स्पाइसी खाते हैं तो कर लें, वैसे ज़रूरत नहीं होगी क्योंकि इसमें हरी मिर्चों का पेस्ट डाला है हमने तो ये काफ़ी स्पाइसी होगा। अब मैं इसमें पुदीना भी ऐड कर दूँगी। देखें, तो इसमें तकरीबन एक से डेढ़ गिलास पानी डाल के मैं इसको मटर और आलू को गलने के लिए रख दूँगी तकरीबन पंद्रह मिनट। ये देखें, पानी ऐड कर दिया है मैंने इसको। अब ढक के मैं इसको पकाऊंगी जब तक हमारे आलू और मटर गल जाएं, फिर हम इसमें चावल ऐड करेंगे। गाइस, मेरी रेसिपी अगर पसंद आ रही है तो मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट में कि मेरी रेसिपी आपको कैसी लगी। दस पंद्रह मिनट बाद मिलते हैं हम। ये देखें, आलू हमारे तकरीबन गल चुके हैं, मटर भी गल गए हैं हमारे, दोनों चीज़ें गल चुकी हैं। अब इसमें चावल ऐड करूँगी। एक किलो चावल थे, ये बासमती राइस थे, ये मैंने आधा घंटे पहले भिगो दिए थे, मैं वो इसमें ऐड कर दूँगी। पानी आप अपने जो चावल ऐड करें आप उसके हिसाब से पानी भी डाल दिएगा। मैं तकरीबन आधे गिलास पानी इसमें और ऐड करूँगी, थोड़ा कम है पानी इसमें। ये देखें गाइस, पानी मैंने ऐड कर दिया है। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से चेक कर लिएगा। मैं इसको पकाऊंगी ढक के। बहुत झटपट बनते हैं गाइस, अभी तो मौसम है सर्दियों का, मटर भी बहुत ज़बरदस्त आ रहे हैं, आप ज़रूर ट्राई करिएगा, इसको बनाइएगा। ये देखें पकने स्टार्ट हो गए हैं ये। थोड़ा पानी हम इसका खुश्क करेंगे, फिर इसको दम पे लगाएंगे। देखें पानी इसका बिल्कुल खुश्क हो गया है। मैं थोड़ा सा जर्दे का रंग थोड़ा सा पानी में मैंने घोला है, वो मैंने डाल दिया है इसमें। मैं इसको दम पे लगाऊंगी तकरीबन पंद्रह मिनट। पंद्रह मिनट के लिए दम लगा दिया है। ये देखें गाइस, पंद्रह मिनट हो चुके हैं। माशाल्लाह हमारे चावल बिल्कुल रेडी हैं। इतनी ज़बरदस्त खुशबू आ रही है इनमें से। ये देखें माशाल्लाह चावल अलग अलग है हमारा बिल्कुल। ये देखें माशाल्लाह से कितने ज़बरदस्त लग रहे हैं। मैं आपको डिश आउट करके दिखाती हूँ। ये देखिए माशाल्लाह इसकी लुक कितने ज़बरदस्त लग रहे हैं। आप ज़रूर ट्राई करिएगा, मुझे बताइएगा कि मेरी रेसिपी कैसी लगी। अगर रेसिपी पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। अपना ख्याल रखिएगा, मुझे दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।